नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स करें लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स करें लिए सब्सक्राइब करें लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स करें जानल्स करें लिए साथ झाल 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 जाल झाल चलिए पंडीजी अभुआ प्रीज़ते हैं अदेश्टेदार किसका है हमारे रिष्टेदार का बच्चा है रिष्टेदार का मतलब दूर का रिष्टेदार इसका बच्चा है हमारे घर आए तुके सवाई करते हैं ठीक मंदिर में पूजा पाट भी सब अच्छे से हो गया आउंटी मैं आपके घर पहु बनकर आऊ जखाएगी जब ने उससे अपना बेटा ही नहीं मानती तो तुछ बहुं कहां से बना लाओं अप माँ बेटे का जख्ड़ा तो हिंदुस्तान और पाकिस्टान से बना हो गया है आप माँ बेटे सुरच पश्चिम से हो सकता है पर माँ बेटा जगत तक अलग नहीं रह सकते तुम्हें अच्छी बात कही है सामन जाकर उतार लो गारी उसे अब आगे कुछ मत बोलना शाम को घर आके मंदिर का प्रशाद ले जाना अब जागर सामन उतार लिया है चल बेटा घर चलते हैं चलते है आग यह लिजी आग्या सुब्य सभी दुकान में मन्हूसियत खैला ना मुझे भी एक प्लेट इडली दो ना तुझे यहां से कुछ नहीं के अकल नहीं है कितनी बार कहा है फिर भी बार बार यहां के बैठ जाता है रहती है चुप होوسकत तक भापी क्या बार भी वहापका घुटभ है और आप मा आपने देखांने अभी भाराए तुछे घर पर स्काना है यहां जो देखो मुझे सिखाता रहा है क्या भावी क्या कर रही हो उतके बेटों को भुता बगा दिया चुप चाप अपना काम करो बर्दा इस उमर में दरदर भटकना पड़ेगा जाओ तो आप उसे अपना बेटा ही नहीं मान रही हो अरे ऐसी क्या गलती होगे उससे किसी का बेटा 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 रुख जाओ बेटा अपनी मा का स्वभाव तो तुम अची तरह से जानते हो खैर छोड़ो यह लो बेटा मैं एडली लाया है मुझे नहीं चहिए दादा मैं अपनी मा के हाथ करेंगी फिक्रमत करो बेटा करें वापस घर बुला लेगी घंचा की बाद सच हो ये मैं चलता हो एकने सोधी परिवार को ना जाले किसकी नज़र नख गए है यह उपर वाले अब कुछी इस परिवार के रक्षा खाँ अजय है अजय है आया है अजय है अजय है आया है ओ पिया ओ पिया क्या चारो तुम नी कर दिया है नया है नया सासो का मौसम है बेया पाकर दे पागर दे प्यार यार दे दिल से दिल मिलने दे लेरे होश दे कड़ी कड़ी सेह चुड़े इश्क दुमण में दे तुम मुझे चूदे और नखर पारे ओ पिया ओ पिया या जादो तुम नी कर दिया कि और यार बेंट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तुम ही उसाजन, मिरे जीनी का कारण तुम बिन तेरी खड़के ना दिवानी ये धर्गन तुम ही उसाजन, मिरे जीनी का कारण तुम बिन तेरी खड़के ना दिवानी ये धर्गन दिहें कैसे तुने ये दुश्वालियां बर्डाली ए तुने मज में बेता गियां मेरी वफा, मेरी अधा, तुछ भी किये मैंनी फिदा, ओ पिया, ओ पिया, हजादों तुमनी पर दिया अब तो मेरा दे, नमानी तेरे विन, अब तेरे ही सपने मैं तो देखू हर परचिन अब तो मेरा दे, नमानी तेरे विन, अब तेरे ही सपने मैं तो देखू हर परचिन मेरी सारे अर्मानों का तुछ जाहा, मैं भाईनी हूँ, अब तो पिया, तुछ जाहा सास भी लूँ, मैं जुपिया, इतर समय के तुँ ही पिया, ओ पिया, ओ पिया, ओ पिया, आजादो तुम नी खड़ दिया आगया तेरा वाला, अच्छा सुनो मैं मिलकर आती हूँ उसे, अजा मिलकर आ, जाजा इस तरब कैसे आना हुआ, मुझसे ही मिलने आए थे ना, नहीं कुछ नहीं, बस ऐसे ही धरा गया, एक खूपसूरत लड़की तुम्हारे सामने खड़ी है, और तुम्हारा मन खीक नहीं है, मुझे अपने साथ ले चलो, सिनिमा, पार्क और रूम, क्या, क्या का दूँ सौरी बाबा, तो जबान पिसल गई थी मेरी, डैन कहने पाली थी मैं, तो फिर ठीक है, ऐसे क्या बाग है, मैं जब भी तुम्हारा मूँ पूला हुआ रहता है, ऐसे क्या परिशानी है तुम्हारी, बोलो तो सही, ओहो, I love you बाबा, मैं भी तुम्हें love you कहूँ, यही चाह आउंगी, यह सोचा था मैंने, पर तुम चाहते हो कि पहले आंटी को मनाओ, तुम्हें बाद में, ओके, मना लोंगी, पहले तुम बाद आपुया करो, इसके बाद देखूंगा, जल जल दी, इस लड़की को कहीं देखा है क्या, नहीं साब मैंने नहीं देखा, नहीं देखा है, जलो, सुन बेटी सामबार के लिए कड़ी पत्ता और बाकी मसाले तो है ना कड़ी पत्ता नहीं हमाँ बाकी सब मसाले है ठीक है तब तो मंगवाना पड़ेगा आंटी आगे धर्दी पर बोज परहाई कर रही हो आंटी नहीं नहीं एक्जाम दे रही हूं मैं है तो भी ना धर और आंटी यह मार्केट में जा रही हूं तुझे कुछ चाहिए क्या है क्या है आपके सवाल पूछना है यह प्लीज आप उसका जवाब दोगी ना थीक है बोल्द पूछ जवाब दूगी वो ऐसा है कि अगर आप अपने बेटे को माफ कर दोगी तो वो मुझे अपना लेगा प्लीज अंटी उसे माफ कर दीजिये ना अजिसक्त बाइब और रही है किपिना फून की आई क्या अपने जितने कपड़े गावालों को बेचयोंने पहन के निकल भी नहीं पाते हैं। आरे मैंने तो возь डिये ठे ले थे आप अपने कपड़े दिये और ये तुम हमेशा मिझा करती रहते हो अच्छा यह बताओ में बत्चा किसका है यह इसका है आप फालतू बाते मत करिए चलिए जाए चलो हम भी चलते हैं चलो ना कले में मंगल सूत्र है और ना ही मांग में सिंदूर है फिर यह बच्चा कहां से आया पता लगाना पड़ेगा पता लगाना पड़ेगा क्या बात है आज अपना मोटू नजर नहीं आ रहा ह नंपाता ने यार मां क् limbs को मैं तुम्हारे कव दूंढंगे से बात करे दख होगा क्यों कि पहले की तरह तुम्हारी मां पता नहीं कब तुम भी मुझे भूल जाना तुम्हारी माँ को समझाओ तो वो मुझे मारती है यहां तुम्हारे लिए अपने माबाप को छोड़के तुम्हारे पीछे घूमती रहती है एक बात बोलू यार मैंने इसका प्यार पाने के लिए इसके बाप की नौकरी की थी लेकिन वो अगर कल मर मरा गई ना तुम लेने के देने पड़ जाएंगे जो पसंद ने उससे जबरदस्ती प्यार करूं क्या मैं तेरी बात में समझ रहा हूं लेकिन अपने गाउं में फिर से उस चंदा जैसा कान नहीं होना चाहिए यह आगया बंगाली बबाबा ग्यान देने के ल अरे भाई शंभू हमारी सिंदगी का क्या हाल हो गया अरे जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं आँ जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आता है पर मेरी सिंदगी में तो उतार है परेशान मत हो आज हम साइकल से चलते हैं कल बाइक से चलेंगे परसो गारी म अब साइकल पर आगया हूं याही हाल रहा तो पैदल चलेगा नहीं नहीं बिना सोचे समझे कुछ नहीं करना चाहिए वहां देख वह देख यह इल्ली वाली इतनी तेजी से कहां जा रही है उसके घर में कोई गडबर चल रही है पक्की खबर लाया हूं उसके घर में एक लोग तुम्हारे परिवार के बारे में कैसी कैसी बातें कर रहे हैं वैसे हो तुम किसमत वाली एक ही बेटा है उसकी शादी कर देती तो उसमें कितना खर्चा लगता टेंट वाला बैंड वाला खाने का खर्चा रिष्टेदारों का खर्चा रिष्टेदारों का खर्चा के लिए तुम गाय के साथ साथ बचला भी लेकर घर आ गई मानना पड़ेगा कितनी समझदारी से काम किया है तुमने अगर यह बच्चा हॉस्पिटल में होता तो ऑप्रेशन के लिए लाग दो लाग का खर्चा तो होता वो भी बचा लिया तुमने तुम्हारी शादी हो क्योंकि तुम जो घुम-घुम कर साड़ी बेशने के नाम पर सबकी चुगली करते हो ना तो तुम्हें कोई लड़की देगा भी नहीं आखरी वक्ता प्राइब कोई पानिक लाने वाला नहीं मिलेगा ये शाद मेरा शरम नहीं आती मा और बच्चे पर इलसाम दकाते यार क्यों बेकार में पंगा लेलिया उस वरस से कितनी बात सुना गई वो धंदे में सब कुछ चलता है अरे धंदे के नाम पे क्या-क्या सुना के गई है वो तो सोच अरे हमारे धंदे में रोज और्टों से टाक खानी पड़ती है उसका मजा ही अलग है हुआ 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 है जिसने भी मेरे भाई को मुझसे अलग किया है उसके परिबार में कोई भी नहीं बचना चाहिए तुम लोग क्या और कैसे करोगे यह मैं नहीं जानता और जगले 24 घंटों में वो मेरे सामने होने चाहिए मैं अपने हाथों से उन सब के टुक्रे टुक्रे करूंगा तभी उनकी आत्मा को शांती मिलेगी इस फोटो को और से देखो तुमने कहीं से देखा है जी नहीं मैं नहीं जानता नहीं देखा चले आरा कि अब यह जानते हो गया नहीं देखा काश उस दिन की तरह आज भी जय यहां आ जाए आज तो उसे छोड़ूंगी नहीं कुची कुची रक्मा पासाओना एक प्यारी प्यारी गुडिया देदो ना सारा जहां सो गया क्यो माला ना करा रही हो मैं तो आइसक्रीम खा के आ रही हूं पता नहीं चलता तुम्हें रोज आइसक्रीम खानी चाहिए क्योंकि बाद में नहीं खा पाओगी ना प्यार में दिल तुटने के बाद भोक नहीं लगती है इसलिए भी जो कुछ भी पसंद हो वो सब कुछ खालो मुझे समझा रहे ह अरे तुम तो एकदम ना समझ ओ आज के जमाने में लड़कियां पहले सब कुछ कर लेती हैं उसके बात शादी करती हैं बात की गुमा रहे हूं क्योने गुमा रहा हूं जैकि मा के घर में जो लड़की रहने आई है कौन है जानती हो वह जैकि वीबी है और बच्चा भी ज नमक जैसा है तुमने मुझे घुसा मारा ना एक मिनट एक मिनट मेरी बात सुनो आप देखो मैं क्या करता हूं वो जय की बीवी है तेरी तो क्या बात है यार आज तुने बड़ी अच्छी शट पहनी हुई है मुझे भी एक दिलाना यार तुने मुझसे कुछ कहा क्या अरे यार मैं तबसे तुस्से भात कर रहा हूं अरे सॉरी यार मुझे कुछ सुरह नहीं दिया तुने तो बहुत अच्छी शट पहनी है यार मुझे भी दिलाना क्या हुआ यार मुझे कुछ सुरह नहीं दे रहा है साब साब बोलने कुझे क्या करना अरे यार तेरे जैसे दोसे अच्छा है दुश्मां पाल लूंगा मैं ये लो ये तयार है लो वो बैठ है उसको दे लो ये तयार हुगी एक दिक जड़ब दे लो ये तयार हुगी एक दिक जलम ये तसे कह सुख दूए नहीं दिया जजा अंदर अपना काम करें आप आज के बाद हमारे इलाके में दिखाना चाहाँ से मार जाल करें अधर लुए चाहँ ज़ए अब जल्वेचल सुनो अगर बुरा नमालो तो एक सवाल पूछू हाँ पूछू ना वैसे तो यह तुम्हारे घर का आपसे मामला है पर बुरा नहीं मानना क्यों तुम्हारे मा तुम्हारे भाई से बात नहीं करती इसका जवाब तो मैं भी नहीं जानती मैंने भी कई बार मा से और भाई से पूछने की बहुत पर कोशिश की पर दोनों ने कभी इस बात का जवाबी नहीं दिया पर मैं एक बात जानती हूँ कि जब तक मेरे भाई इ इस घर में बहुत खुशा थी पर जिस दिन से भईया ने घर छोड़ा है मानो खुशी भी हमारे घर से चली गई है है थम छोड़ो इन सब बातों से क्यों परिशान हो रही है तुम पहले पहले इतनी पर परिशान हो और क्यूं पर रहे हैं देखो बच्चा रो रहा है जाओ चुप करें हुआ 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 देखो जय आ रहा है यह क्या भाई तुझे हम लोगों ने इतना मारा फिर भी तेरी माने थोड़ा विर्यक्त नहीं किया छोड़ना यार अरे कोई अंजान आत्मी को भी मारता है तो लोग ब तो इस तरह कोई चुप-चप देखता नहीं है मैंने यह सोचा था कि मैं अपने मां के सामने मार खाऊंगा तो वो मुझे बचा लेगी पर ऐसा नहीं हुआ मदद करने के लिए थैंक्स यार दोस्ती में थैंक्स कोई जरूत नहीं है चीक है चलता हूं कोई मां अपने बेटे के साथ ऐसे कैसे कर सकती है जैसे इसकी मां कर रही है बिचारा बहुत बदनसीब है यार सुनो यार तो में पैदा हुए यहीं बड़े हुए सारी माती लग गई नहां हां अलिके मैं क्या करूं सिधे सीधे जाओ है आमने सामने फूल और फाइनल कर दो बचुझ एक बिच詐 इनल करके आया लो रा में तरि वो परेशाप कर रहा है परिज प्रूंक ऐसे ने तो इतना पढरा जना है जो के फिर चलो जी हो सबस्क्राइब पुर्व परेशाप कर रहेlles सबीगे सबस्क्राइब अगगे प्रप्राइब करी दो और हमें निया अर देख्ते हैं अ रख्ट ए दो पार ये कर रहे है पागल हो गया वार क्यों रहते हैं तो हमेशा गलत करनी चाहिए यार मैं भी बात करना चाहता हूं मैंने कोशिच भी कि लेखिन वह मानती हिने हे मैं तो हमेंशा गलएट आत्मी को दिखाता और मार कि लाता है आई यार मचा है ना ठीक है चल तू कसम का संद्धा की कसम का मा की कसम का दूसेरी पतनी की का है अब मुझे तुझ पर यकीन है जल समल के समल के अरे हैं यह तो यह वह बात है इस लड़की ओ देखा है क्या नहीं तो नहीं देखा मुझे नहीं पता है नहीं जानता हो जल भाई क्या हुआ यार सुबहे से पेट में बहुत गण मड़े भाई क्या खाय था दो प्रेट बिर्या निखाई थी बस भाई अवे ओ भुखर तुने दो प्लेट बिर्या नहीं खाई अवे मैं तो कह रहा हूं तेरे पेट में नहीं पुरे शरीर में दर्द होना चाहिए भाईया चलो घर चलो मैं नहीं आओंगा तुम तो मा का गुस्सा जानते ही हो ना तुम्हारे बिना घर सूना लगता है भाईया घर चालो ना मैं नहीं होगा तुम जाओ बाइया तुम्हारा नाम लेने से भड़क जाती है ऐसे क्या गलती कर दिया तुमने मैंने कोई भी गलती नहीं की है भाई घर जाओ कब तक तुम घर से बाहर रहोगे भाई तुझे समझ में यह तक या वह वाँ जाएगा तो और मैं तुम्हारे लिए खाना लेके आते हूं भाईया मुझे कुछ भी नहीं चाहिए मैं हमेशा की तरह बाहर खालूंगा तुम चाहों मेरी बात तो कभी सुनना ही मत अरे सुनों पेटा कि जाएंगा तो काथ ही डालूंगा पारिश होगी यहां यहां बैटा है यहां बैटा है यहां मुझे मुझे मार दिया तो आप क्या करूं यहां गल्ती हो गई मुझे मेरा बाब से 50,000 रुपए मैं कहां से लाऊं और इसाड़ी बेचूंगा तो भी 6,000 बाउंगा तेन हजार घर लेंगा को मुझे अल्यों हाओ यहां यहां मैं निकलन निकलन आप खाटनौन हाँ माजी मा जी सिटभ घर पर नहीं है क्या मार्केट गई है मार्केट गई है क्या बात है तुम परिशान लग रहे हो वह मेरी मा को प्रती किया को चालीस अजार रुपे जमा करने हैं मां की जान खत्रे में इसलिए माजी से पैसे लेना आया था पता नहीं मां जी कब तक आएंगी वापस मैं चलता हूं अरे एक मिनट रुको यह लो जितनी जरूरत है लेलो पीन नमबर 521521 ना बहुत बहुत अने बात अले कोई बात नहीं अपनी मां का ख्याल रखना हूं मैं चलता हूं अरे अरे क्या हुआ वोग लग रही है क्या तुमने खाना नहीं खाया आंटी को आने दो हां सुनिये मा की ओपरेशन के लिए जो आपने मुझे मुझे पैसे दिये थे ना उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद कोई बात नहीं अब तुम्हारी मां कैसी है हाँ मां भी ठीक है मैं आपका काड़ वापस करने आया था था ठीक चलता हूं एक मिनट तुम्हारी मां की तवित खराब हुई तो तुम इतने पारेशान हो ग नमस्ते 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 सब खीक है नहीं हमारी बच्ची की पढ़ाई इसी साल खतम हो रही है बड़ी मुश्किल से इस इंजिनियरिंग की पढ़ाई तो करवा दी अब इसके लिए एक अच्छा रिष्टा आया है बताव क्या कहती हो अगर आपको लगता है रिष्टा अच्छा है तो आप बात करके फैसला कर लीजी ना लो जय भी आगया आ बेटा क्या बात है पिता जी सब ठीक है ना बेटा तुम्हारी बहन के लिए अच्छा रिष्टा आया है तू क्या कहता है बेटा आप यह मुझसे क्यों पूछ रह मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने और तुम्हारी माने लौ महरिश की थी मैं प्यार का दुश्मन नहीं हो बेटी मैं ऐसा सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ कि अगर तुम किसी और को चाहती हो और दिल पे पत्थर रखके किसी और से शादी कर लोगी तो जिंदगी अबर कभी सुखी नहीं रहा पाओगे यह मैं नहीं चाहता अरे यह कैसे बाते कर रहे हैं आप रोप इसे से प्याद नहीं करती आप जाएए ना यहीं है अज़िए सब आप जी सब्सक्राइब करते हैं आपका यह शराब पीना जरूरी है क्या आप छोड़ दीजे साह बगवास कर रहा है चुप रहे है ना यहीं बात आपके बिश्चे आप से कहेंगे आप नाराज हो जाएंगे यह साब जी मैं हाट चोड़ता हूं आप जाब जाब जी सब्सक्राइब साब जी क्या करता है मैं ऴुची में तो प्रको धित्ती कुछने तो प्रको धियानना च्कन सी पुछभीकशना हूं ने था को कोक्ती मने ने यहीं पर ध्रजब कोंड़ हो जाब जाटशा बाइ चलिए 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 इस शराफ ने आज मजे किस नोड़ पर लाकर खळा कर दिया जो सारे काओं की बहु बेटियों की इस्जित करना सिखाता था हाज उसने अपनी सगी बेटी को पूरी नजर से देखा ऐसी कलती होई है मुझसे मैं पापी हो मुझे जीने का कोई हक नहीं इस शराब ने मेरे पूरे परिवार को तबाह कर दिया मुझे होई है सुनिये जी, उठिये कौफे पिलेजी सुनिये ना, उठिये सुनिये सुनिये अजी ये क्या हो ये क्या ये क्या ओरे ओ पंची तूड़ चला पिंजरा तुरे का करके मन का सुना जहा ओरे ओ पंची तूड़ चला पिंजरा तुरे का करके मन का सुना जहा अर्मा सभी छोड़ करके सबके नैनन में आसु भरके आशा से बड़ी आस करके मन को आहत यूँ आज करके उड़ गए बेरहम जाने तुमका ओरे ओ पंची मूड़ चला ऐसे मूँ कहा करके मन का सुना जहा मन की बातें सुनके बंदया मन की शांती तुने गवाई अर्माया में फसकर भवरा भाप सका ना जान का खत्रा मन नहीं ये कोई मान दाएरा मन की कनता मन ये बावरा बस ये सब हुआ था चलता हूं मैं इनलीका अटा मिर्च्वीपाउडर ले लिया था ले लिया है ना अच्छा और क्या है संबल कर चलना ऐसा क्यों लगई है कि.. मा मेरी बात सुनो राई बात करू मा, मेरी कुछ शरक देढा मा वह हुआ, मैसे कुछ नहीं किया किसे बोलता है कि मेरे नज़रों से हञ única मा मा.. मा म, मेरी कुछ गरवत करू म थिया म बात करू मुझे चोड़के मच आ आ कमढ़ी तहूं दो आपढ़ मुझा है एक कोई गए खैनके दिखाले कारी एट मुझे जोड़को नाइए बोड़को पास जोड़ा जोड़ करेंगा जाओ जोड़ आपके मुझे आप करो बिगोगाँ लोगी अपने चाह्त दे़ूंगा थेखा ओधा एक पोका तो दो होगा थेको तुब लोगीज़ा करना बना में पर नाती चाह्त दे़ुगी ऐसा क्यों करी हुआ पया ने शचाहर की आप लॉह से शाल की आत्रगी आपो प्लीज मजें आपके आत्रान काई स्ट अार来अ अंटी पिल जह बाल अंटी वा है पिस दिए जए डञारे देश्ड निए है यह अधाइव यह निए पॉर्फ करें पेटा सब्सक्राइब इस जब कर देए यह इस तरह को सब्सक्राइब मुझे माफ कर देगा नहीं करने दिया मुझे माफ कर देगा पिर्टा आज मैं कुछ तुछ कर ले जाओंगे क्या बात है आज तुने बड़ा मस्त कपड़ा पहना है उस दिन में तुमसे कह रहा था कितने अच्छी शट पहने हैं मुझे भी दिला दो सुना नहीं अरे जब मैं मार्केट जाओं मैं तो लेटिया हूंगा ना अगर तुमने आमने बहुत मारा ताना अगर तु असल मर्द से निगा यह यह मत्वडिए मात्तम मां सबेस्चन प teníaस आफाना काड़ा करके दिखा है मैंता कॉपाल व्य था हिसे लटके दिखा अना लह भाह और है वैस ile मैं छेले को राप हम घाल कि मैंजे को पटक पटक के मारूंगा भगा भगा कर मारूंगा इसने और इसने कहा तो नहीं तुमने बिल्कुल चाहिए किया तुमने कि मैं चाली भी नहीं पहनी हुए बेटा मुझे जाने दो बेटा चला निकाल था जो फॉल बहुंतने तुम फागे उचे भी पाण्र जाने जाओ मैं तुझे बाते हैं जो गुझे जिकाव अधूरा इसने ना ने इस लड़की को कहीं देखा है क्या नहीं नहीं देखा है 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 नहीं कभी नहीं देखा है नहीं देखा है नहीं देखा है नहीं कभी नहीं देखा है नहीं देखा है नहीं कभी नहीं करें आख करें करें कि अधर्ड दोग इस लड़की को देखा है क्या हां देखा है ना पर देखा है प्रेट जाके लेफ्ट ले लीजिए भारतपुर्नाथ के गाउ में एक इडली वाली के यह लड़की रहती है महीं जाकर पूछ लीजिए गाड़ी बढ़ा कि इतनी बार इडली वाली के बेटे से मार खाया आज पत्ता ले लिया मैंने मुझे को मौका मिला मैंने बदिला लिया कि यहां मत्तर भाई यह वही लड़का है भाई भाई जब हम लड़की दो आने गये थे ना तो इसने हमें बहुत मारा था और लड़की को पचा लिया था कि यह अरे तु बहुत डर रहा है भाई आप जो भी कुछ कहो पर मेरी बात माल लो यहां मत उत्रो आप कहोगे तो साहब से खुद फोन पर बात कर लूँगा भाई अच्छा ऐसा है गाड़ी पीछे ले आप लड़की मिल गई है साब मिल गई क्या आप साब भरतपूर गाउं में मिलिये बड़ी मुश्किल से उसे टूड़ा है साब आप जल्दी से वहां पर आ जाईए वेरी गुड मैं तुरंत आता है एए जल्दी से भरतपूर की दरफ चलो अम लोग यहीं पर आपका अरे थेश चला गाड़ी जल्दी काड़ तुने अच्छा से भुग मांके दर्शिन करेंगी ना अरे मंजर अच्छा है ना अच्छा है ना अच्छा कि अच्छा थे अच्छा यहां थे आपका इसलिए कि अच्छा तुम कैसे हो बैद कुल ठीक हो बैना तुम कैसी हूं यह बताव मुझे बहुत खुशी हो रही से देख तुम समीक कितने साल हो गए पर तुम यहां कैसे मैं अपनी बीटी को ढूनते हुए यहां चलाया यहां यहां भालू हिंता पर भाईया तुमारे बेटी इस बच्चे के साथ कैसे क्या हुआ अभ्यार के चक्र में पढ़ी जाती है दल ल स पाथ हो जञाएं ज़मीन और इजट के साथ इतने सालों से तो अब क्या हुआ यह मेरी इकलोती बेटी है इसकी में शादी अच्छे घर में करना चाहता था जहां पर हमेशा खुश रहे सहाब अगर मैं अपनी बेटी की शादी इस निकम्मे से करूंगी तो मेरी बेटी जिन्दगी भर परिशान रहेगी अरे क्या परमेश्वरी तुम बता तुम्हें लड़की पसंद रहे या नहीं देख बेटा शादी जिन्दगी का सबसे बड़ा फैसला होता है अच्छी तरह सोच समझ के हां बोलना मैं जी आप च्यांत रहिए साब जी मैं सारी जिन्दगी इस लड़की को सुखी रखोंगा इससे पलको पर बिठा कर र है आपके घर में भी तो बेटियां है मैंने बच्चों को सपोर्ट के इसलिए बात अच्छी नहीं लेगी अच्छा यह बताओ तुम लोगों ने अपनी मर्जी से शादी करवा दी और वहां पर यह सुख से नहीं रही वापस माई के आगे तो उसके बाद तुम क्या करोग अपसमें बैट के शादी का मुरत निका लिए बहुत दिनों से अच्छी दावत नहीं कहाई आए तो दरती पे हमें जगे कहां मिलेगी कर रहे हैं करना चाहता हूं और हैं करूंगा भी तुम डॉक्यूमेंट के साइन करने से मना कर रहे हो हमारे जाने के बाद हम अपनी सारी जाइदा अनाथ अश्रम को दान कर देंगे मैं भी अनाथ हूं यहां गड़े सभी नाथ हैं हमारे नाम लिखतो तुम से प्यार से बात कर रहे हैं तो तुम पार रहे हैं जानती से तुमसे नहीं होना है अमेशा खुसा करते रहते हो और जाला टाइम पेस्ट मत करना यह तर नमस्त यह लो साइन कर वाले है वह ठीक है सर तुम भी जा, तुम ही जाओ, तुम ही जो, तुम आई ने कारओ, के तो करू को झा ऊंदादे, क synchronous हो। वेह र防ाज हमां संद्रोल के पाझनले जो है हो गया जाओ सभी चैनल सब करेक्ट है आप सब कुछ ठीक है आप बार्मातमाश आपको घरा आपको यह हूं सब हो गया है अदिह किलो है आप हो बार्बाद हो गया है पोटो अराम हम लोगा क्या होगा सो और व्याई बच्छों को क्या किलाए चब काम हो गया हों जलो हाँ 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 झेले पrióज़ेंगे будущ依ा परोआथ होगा वाट मुझेवा यह फालत होगे अब पर होगे नों परभास कर्णिया आई चाहेगे आज़ाए सब्सक्राइब कर दीवार बनवा दी है और बागी का जो काम बचाए वो अपने लड़कों को कह दिया है कर्पॉरेशन की जगह पर कभजा करना या दीवार बनाना कोई बड़ी बात नहीं है नाम पर कराना बड़ी बात है अभी उस पर बिल्डिंग नहीं बना सकते पबलिक प्रापरटी के आराम से हजम करेंगे अरे भाई जालो जो निकालो चल्क्ति वो जान तो नहीं उसने किस पर हाथ डाला है, आप उते बताएंगे, ज़्लो उत्रोज अब जल्दी करो उत्रोज अब जल्दी करो उत्रोज से बुला कर लाओ अब भाइची को बुला रहे हैं यह उत्रोज से बुन मैं बुला रहा हूं जल्जाए उसमें मुझे खुले आम धमकी दी है उसमें कुछ तो बात है भाई अभी इतना उड़ रहा है उसका कुछ तो करना पड़ेगा पड़ी पर आप नहां के दो फुसी यहां लाके आपके सामने चुकड़े चुकड़े कटूंगा यह काम इतना आसान नहीं है वो अलग तरह एक आदमी है बॉका देखकर मारना पड़ेगा अरे एक आदमी ही तो है क्या भाई आप भी गन खोपड़ी पर लगाके फायर करूंगा ना तो मरे गई ना बोली आप बोली बोली ना कौन तुम उसे मारोगे तुम्हारी खोपड़ी पर गन रखी थी उसने अगर तुमने लापर भाही नेकी होती तो मैं उसे उसी समय मार दीता वहां उसकी लास पड़ी होती अहां यह तुम्हारे बस की बात नहीं मुझ पे छोड़ दो मैं देख लूगा अच्छा उस वक्त मैं इधर उधर ध्यान नीटिया अभी क्या करना है भाई यह बोलो अभी अभी बोलो क्या करना है पहले तुम्हारे नाम पे दो-तीन मडर केस हैं अब और नहीं चाहिए काना मैं उसे देख लूगा आओ परमाना जो कहा था वो कर दिया हाँ साहब आपकी बात कभी मैंने टाल लिया दतीता है भाई कोई प्रैडबरम नहीं होगी वैसे तुमेरी सारी बाते मानता है लड़की के मामले में तु बेरी बात नहीं सुनता जा पर ली ने माही उसरा हाँ की सब्सक्राइनिया कुढ़े है अच्छ आए अच्छ नमस्टे नेता जी नमस्टे अरे आओ इस्पेक्टर हवा किस तरफ की चल रही है अपने एरिये में नया एस्टीप आया है ठीक है घर ले आओ से जो मांगे का दे देंगे आप जैसा सोच रहे हैं वोज टाइब का बिल्कुल नहीं है नयाय, कानून, डिसिप्लिन, लॉइन, ओर्डर मानने वाला एक सक्त ओफिसर है डिपार्टमेंट में उसकी चर्चा है अच्छा वो आँपे हांट डालेगा हैं सिर्फ इतना ही नहीं नेता जी उस एसीप ने आते ही सारे बड़े अपरादियों के लिस्ट बना रखिये कितन है और कानून है अगर आप कुछ दिनों के लिए अपने भाई को अंडरग्राउंड कर दें तो अबच जाएगा क्या कहा उस एसीप के डर्स है अपने भाई को अंडरग्राउंड करवा दूँ थोड़े दिनों की तो बात है नेता जी मामला शान्त होने तक रूप जाईए पुल्स वाले बिल में छुपे स्वाब की तरह होते हैं बताई नहीं चलेगा कब डस लेंगे मेरी बात मान जा करूंगा अपने साथ कुछ लड़के ले जाओ उन्हें ले जाकर क्या करूंगा मुझे किसे लेकर जाना है में जाना किसे लेकर जाओ गया सप्राइज पुलिस वाले तुम्हारे इंकाउंटर की बात कर रहा है और तुम मुस्करा रहे हो भाया यह कवीता मेहंदर पांडे की बेटी कवीता कवीता पांडे जी की बैटी ओ यह बात है औहर मैं ठीक हूँ पिताजी कैसे हैं पिताजी भी ठीक है जाओ इसे लेकर जाओ खाना वाने खला दो जाओ जाओ कर दो कि अब कि है कि क्या हुआ तुमने कहा जल से जल्दाजा करन कि क्या हुआ कोई प्रॉब्लम है क्या हमारे प्यार के बारे में भाईया और तुमारे पिताजी को पता चल गया तोनों एक दूसरे के दुश्बन तो पहले इसी और अब नजाने कि यह तुम क्या कह रहे हो मैंने तुमारे पिताजी के पहर पकड़ कर विंते की उन्होंने कहा कि एक भाई हमारा दुश्मन और दूसरा मेरी बेटी से प्यार करने की ज़रूरत कर रहा है मेरी एक बात नहीं सुनी और मुझे लाख मार कर भगा दिया सब्सक्राइब अगर उन्हें हमारे बार में पता चला तो हम दोनों को भी मिला देंगे यह तो मौने नहीं रही है क्या तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है कि मुझ पर मेरे प्यार पर भरोसा नहीं ऐसा लगता है एह अगर भरोशा नहीं होता तो तो तुम्हारे साथ आती क्या कि मैंने प्यार के लिए अपने पिता समान भाई को छोड़ दिया अब पर तुम तुम अपने पिता को छोड़कर आने को तहां मिरें इतना सोचरी हो तो फिर ठीक है कि मैं चलता हूं का अगा है कि मुझे तुम्पर पूरा भरूसा है कि मैं तुम्हारे साथ चलती हूं कि चले जान चलो कि नमस्ते साथ हां कि साहब कोई जरूरी काम था क्या है वो क्या है मेरी बेटिया कहें भी जाती ही मुझे बता के जाती है कल से बड़ी बेटी कहा गई कुछ पता नहीं चल पा रहा है यह क्या कह रहें आप देखिए मैंने अपने लड़कों को ने ढूनने के लिए भूचा है इस मामले में आप ओफिसली के अलावा पस्ताली कुछ करें तो महरबानी होगी आप भी न साब यह हमारे घर का मामला है आप जरा भी चिंता मत किज साब लड़की कहीं भी होगी उसे ढून कर लाना मेरी जिम्बेदारी है चाहे जो भी हो किसमें किर्नेट किया होगा साहब आपको किसी को शक है क्या इस एरिया में मुझे किसी पर शक नहीं वैसे दुश्मन तो मेरे बहुत सारे है लेकिन संदेह किस पर करू समझ नहीं आ कोई प्यार व्यार का चक्कर अरे ने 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 इस गाव में प्यार करने वालों को मेरा पूरा सपोर्ट रहता है फिर क्या मैं अपनी बेटी की प्यार को नहीं समझूगा अरे ये बात वो भी जानती है ठीक है साब मैं चलता हूं नमस्ते साब जी साथ तुम्हें उसका कुछ पता चला नहीं चला नहीं चला नहीं चला नहीं चला थे था कहीं और दूगा अहां साब जी क्या अहां साब जी कर दो कर दो दो प्रश्य वाइब याद है ना आप तो मुझे जानते ही है वो डूनते रहेंगे मैं हाथ ने आने वाला नहीं आप जिन्ता मत करो सुनो तुम उस लड़की को लेकर बाहर ज्यादा मत घुमना भाई मैं लड़की-वड़की के पीछे नहीं गुमता मेरे लिए तो जो कुछ भ बनना मैं खुद फोन करूंगा ठीक है भाई ठीक है प्रणाव रड़ी हो तेदी एश्वार्य एश्वार्या तेदी तुम कैसे हो रोम आती तुम बहुत बतली हो गई हो मैं खुश हूँ देदे रो मत ना मुझे पाफ कर देना पैने अपने परिवार की सबको ताख पर लगकर पाफ कर चलिया रो मत देदी तेदाजी कैसे है वो ठीक है पर तुम्हारे बिना घर सोना सोना लगता है तुम हमें बूल गई हो दी दी मैं कैसे बूल सकते हूं अगर बूली नहीं तो फोन क्यों नहीं किया मुझे माफ कर देना एश्वरे जानती हूं इनके घर में बहुत प्रब्लम थी इसलिए मुझे तुम लोगों को बिना बताए शादी करनी पड़ी खेरिये सब छोड़ो ये वह है जीजा जी मेरे दीदी हमसे बहुत प्यार करत मेरे पास हो बिता मेरे पास हो उसे अभी स्कूल जाना है इसलिए ऐसा कर रहा है चीक है अच्छा हुआ तुम आ गई हम इसे लेकर मंदिर जाना चाहते थे अब तुम भी साथ चलना चलोगी ना चलो ठीक है मैं चलती हूं और तेरी पढ़ाई कैसी चल रही है हां तुम कर दो जीजा जी आप यह क्या कर रहे हो तुमने खाना खाया हाँ मैंने तो खा लिया फोन मैं बाख सर रहे थी कर रहे हैं बोले जीजा जी हलो पिता जी पिता जी आप मुझे बात नहीं करेंगे पिता जी आप मुझे माप कर दिया यह नहीं करेंगे करेंगे पिता जी मैं बहुत कोश्यों पिता जी इस बात का दुख है कि आप से नहीं आप आई पिता जी आपका नाती स्कूल जाने लगया है पिता जी हमेशा आपके बारे में पूचता रहता है पिता जी कब मुझे नानाजी से मिलाओं में यही पूछता रहता है पिता जी अभी एश्वरा मेरे पास ही है आपका नाती अपनी मौसी से हिल मिल गया है पिता जी पिता जी मैं आपसे मिलना चाहती हूं पिता जी पिता जी मैं आपको अपने घर का अड्रेस पेज़ती हूं कि आपको पिताची पिताची अपी पिताची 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 करें कि दी आज बहुत हुआ खुश्छ लग रही हो क्या बाथ है बोलो ना उसका उसका प्रण बता दा पी प्रणव को लेकर आती हम भी बताती हो ठीक नहीं होगा तुम इस शेहर में नहीं हो तुम घर तुम क्यों तकलीफ लोगी मैं खुदी लेकर आती है जी जाजी अक्के लिए है उनके लिए चाए कॉफी बनाओ जाओ जाओ ना ठीक है तुब बहुत जिद करती है पर संभाल के जाना ठीक है बाइब जल्दी आना ठीक है दीदी हालो बोल भाई भाई एंकाउंटर ना हो जाए इस डर से मुझे बाहर भेजा आज पांच साल हो गए अखे कब तक मुझे ऐसे यहां जिंदगी काटनी पड़ेगी ए सुनो भाई तुमने इतने साल इंतिजार किया न वह बेकार नहीं गया एसीपी का ट्रांसपर करवा दिया हाँ सुपब वह भाई सुपब है तुम अभी उसे खतम कर दो भाई उसकी चोटी बेहन भी यहीं पर है वह वह अभी वहां है क्या तो ऐसा करो उसकी बेहन को भी खतम कर दो इस पांडे को बड़ा गिफ्ट मिलना चाहिए आपने कह दिया ना भाई सम्झे को हो क्या कि बहुत दिनों बहुत शेकार करूंगा कि ए मैं अंदर पांडे तुने मेरे सापर गन रखी थी ना अब तेखना दो दो बेटिया होते हुए भी तुझे कैसे बे अलाद करता हूं जैस्वामी आयना में ओम भगवाने ना में ओम पुटेर कैसे आना हुआ नेता जी आज मेरा जन्म दिन है मैं आपसे मिलने आया हूं बिल्कुल सही समय पर आयो पुझा कर रहा था हमेशा खुश रहो नेता जी आपको खीर बहुत पसंदे ना मैं घर से लेकर आया अरे वाँ पिछली बार बहुत स्वादिश थी वाँ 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 अच्छी खीर बनाना सबके बसकी बात नहीं होती मेरी दादी के बात तुम्हारी पत्नी के हाथ की खीर मुझे बहुत पसंद आती है वाँ तिल से बना हो तो सब अच्छा लगता है लाइए नेता जी तुम सरकार के भरोसे के हो या नहीं पर मेरे भरोसे के जरूर हो गए अरे हाँ तुम्हारा जनम दिन है न तुम्हें कोई तोफा देना पड़ेगा आओ आओ यहाँ वहाँ जहाँ भी दिखी गाओं की आधी जमीन आपने अपने नाम करवाली मैंने आपके हर उल्टे सिदे काम में साथ दिया है लेकिन आप मेरी जमीन भी अप्याना चाहते हैं तुम उस सरकारी बगीजे की बात कर रहे हो ना ए मुझे वह पसंद रहे इसलिए दिवार खड़ी करने के लिए का तुमने वह जमीन दीवांजी से हर्पी थी तो क्या हुआ आप मुझसे अड़पेंगे यह कहा कहा न्याय है निता जी मैंने आपके लिए क्या-क्या नहीं किया है और मैंने तुम्हारे लिए कुछ नहीं कि और मैंने तेरे साथ हाथ क्या मिला लिया तो तुने सोच लिया कि मैं तेरी गुलामी करता रहूंगा तो मुझ से चला की करने चला था ना, मैंने तुझ से चला की कि इसलिए मैंने तुझे जहर वाली खेरी पिलाई तो आट वेयर है, तो मैं सॉफ्वेयर, नहीं समझा न? अगर तो पुलिस वालों से गुंडागेरी करेगा तो पुलिस वाले तुझे उपर पहुंचा देंगे नमज क्या अब जाओ उपर एए आज तुम बहुत खुश लग रही हो क्या बात है मैं तुम एक सर्प्राइज देने वाला हूं एक जमीन खरीद रहा हूं तुम्हारे नाम पर यह किसलिए मेरी इच्छा है बस तुम साईन कर दो मेरा नाम किसलिए अब अपने नाम से लिजे ना मैंने फैसला कर लिया हुआ तुम सिर्व साईन करो ठीक है आपने फैसला कर ही लिया है तो मैं चुप-चाप साइन कर ही देती हूं यह लीजे साइन कर दिया यह क्या है क्यों है बीना पूछे ही साइन कर दिया तुमने तुम बहुत भोली हो तुम्हारे साइन करते ही मैंने तुम्हें मारने का फैसला कर लिया और अब जो करना अब पूछे ही मैंने तुम्हें याकिन कि इचली बहुत सौल से इसन कर राधा मैं करना तुम्हें परेसा एक सत्वारिया अं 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 अ अ अ बहुर्त, बहुर। अब बहुर्ते तरके तने पदल, पदल, पदा पदल आ Rexach मेंडिय, तुझे क्या हो गया, तुने इस तूष्ट पे बहरो सागिया, मेंडिय मेरी पेंडी को मारा इसने मैंने उसे माश्राइए तुने यहारा है कहां जा रहा है तुने मसाला नाम की फिल्म लगिया ना वही देखने जा रहा हूं मसाला यह कोई फिल्म का नाम है अरे मंजूल ठाकूल की बहुत ही बोच पूरी फिल्म है तुन तो रवी सीना के अलाम है किसी की फिल्म पेंसिल जैसी टांगों में पेंट पेंड के जा रहा है अरे खुछ को देख ले हाथी भी शेट बहुत खुश लग रहे हो मेरी माने मुझे माफ कर दिया है इसलिए सबसे ज़्यादा दुखी वही थी उसी ने मा को समझाया क्या यार तो और मार ले भाई पीछे देखो वही आ रही है तुम नों कहा जा रही है माने पुजा का समाल नानी के लिए कहा था उसी के लिए जा रहे है ठीक है जाओ और थैंक्स क्लारी पेटिकट पेटिकोट पेटिकोट कैसे हो पापीजि आँ शंभू कैसे हो मैं बिलकुल ठीक हूँ मैंने आपके लिए कांगी वरम सिल्क बनार्सी सिल्क कोला पूरी सिल्क सब देखा लेकिन मुझे एक भी पसंद नहीं आया इसलिए मैं सब तरब से ढूंद कर आपके लिए मश्रूम सिल्क लेकर आया हूं यह मश्रूम सिल्क क्या होता है आपको मश्रूम सिल्क बहुत आपके उपर बहुत जमेगी इसमें तो होली होल दिखाई दे रहा है आप कैसी बात कर रही है आज कल फैशन का जमाना है नया पैटन है यह ना बॉर्डन ड्रेस है आज कल औरतों को होल वाली साड़ियां बहुत पसंद आती है देशाब का पती ही नहीं पुरे गाउं के में में जूत बोलता है इस बर मेरे साजानों नहीं कितनी अच्छी साड़ी पहन कर अपना बदन दिखाती फिर और उपसे मेरे पती को भी माल डाले तुम अपने आपको समझते क्या हो हाँ इस आउन में साड़ियां बेचने आते हो है और तो कि साथ बस्ती करने के लिए आ यह जोड़ु से मारूंगे दुबारा दिखाई दिया तो हां सुबह सुबह दिमारे मेरी कंपनी के साइकल तुम आहीं पर रहे गई पता देती हूं है क्या हुआ वो टिंकु नहीं दिखाई दिया सुबह से पता नहीं कहां रहता है निकल मैं तो ऐसे आया था जाना हूं भाई अब बागल है क्या इस लड़की यह कहने तुछा जाने लड़की जाने चलता हूं दोनों मिलके मुझे डारते रहते हो मैं चलता हूं जाने दोनों से मैं हूं ना बाबा मैं तुम्हारे उपर एक धूल तक नहीं पढ़ने तुम गुश्मी दीदी के बेटे के पीछे पड़ी रहती है जानती भी है कावाली का कहते हैं तेरे कारण गावालों के सामने सर उठाके नहीं चल पा रहा हूं मैं लिख के दे सकता हूं जो यह है ना किसी और लड़की के चकर में पढ़के मेरा और तुम्हारा दोनों का म नहीं देगा बाबा इतनी बार समझाने के बात भी नहीं समझती फिकलोती बेटियों तुम्हारी शादी धूम्दाम से कराना चाहता हूं मैं लेकिन तुम होना जाओ यहां से मालीक आपने भी छोटी सी बाते बच्ची को डार दिया हम सत जवानी में छोटी मुटी करते हैं पागल कहीं के जाद बाहर जय जय कहती रहती है मैंने सुना है एक लड़की का बाप भी यह तकलीफ समझ सकता है चल क्या बगवान मेरे दोख के इतनी प्यारी लड़की थी म मुझे इसा चांस मिलता तो कभी मिसी निकलता है यहां चिपकने के लिए कोई है क्या अरे मेरे तो नाम में किसमत जुड़ा है पर तुम्हारे साथ ऐसा नहीं आप कहना क्या चाहते हो है तुम तो प्यार में पागल होके जै के पिछे आई लव यू आई लव यू करके घूमती रहती हो लेकिन जै के घर में एक लड़की आई बच्चे के साथ पता है और कोई नहीं है वो जै के कोई मू बोले मामा की लड़की है वो अपने साथ एक बच्च्या लाई है अब ये भी सुना है कि दोनों की शादी होने वाली है मेरा जय ऐसा कभी नहीं करेगा ये बात तुम्हारे पिता जी भी जानते है तुम्हारी माता जी भी जानती है पूरे गाओं वाले जानते है अब तो मुझे भी पता चल गई है वो तुमसे शादी नहीं करने वाला है क्योंकि उसे तुमसे सुन्दर लड़की मिल गई है वो उसके साथ घूम रहा है तुमसे क्यों शादी करेगा अगर तुम्हारी बास सच निकली तुम मुझे क्या करना है मैं जानती हूं यह जे तुम्हें मेरी दोती उतार के मुझे नंगा किया था ना अब देख मैं तुझे पुरे गाउं के सामने कैसे नंगा करता हूं अश्क्यूज मी हां कहो अगर आप बुरा ना मनो तो मैं आपसे बात कर सकता हूं आप कहां तक पड़ी है बसी कम्पीटर साइंस वैसे आज का मौसम बहुत अच्छा है ना हाँ बहुत अच्छा है आपके गाउं में भी ऐसा मौसम होता है अब यहां जैसा है वैसा वहां भी होगा नाष्टागी आपने हम दोनोंने साथ में किया ना तुमा खराब है क्या मे मेरा मैं क्या पूछ रहा हूं इससे आपके पिताजी अगर घर गए तो आप भी उनके साथ चली जाएंगी हां मैं भी चली जाओंगी यहां मेरी दाल नहीं गलने वाली चीक है मैं चलता हूं जै वैसे तुम्हारा अफेयर कहां तक पहुंचा अफेया मेरा नाना मेरा अफ मजाक किया मैंने मेरा मजाक उड़ा रही थी देख लेना छोड़ूंगा नहीं तुम्हें करें और अब नाना इसे थैंधा आप दोदू कर लिएंगा याओं न छुँटा न जाल मेरा ने आप दूकर लिएंगे अंब लगल जाले आ इसा क्या अब जाकर ले सब्सक्क्राइब आना ठेक है वह अपना ने अगड़ तयार हो गया हम वहां कप चल रहें इस गड़ा में तेरी पिता चीकि यादे ही जुड़ी हुई है मैं इसे चोड़ कर कैसे जा सकते हैं तुम ने बेटी की जिन्दगी गयाव कर दिया है तूम्हारे देखे तूम्हारे बेटी बता क्या क्या इस पर अधाना कोई भी लड़की इतना वड़ा इल्जाम ऐसे ही किसी पर नहीं लगा सकती है चीक है मैं तुमसे शादी करूँगा अगर हमारी शादी हुई ना तो मैं खुछ रह पाऊंगा और नहीं तुम रह पाऊगी लेकिन फिर भी मैं शादी के लिए तयार हूँ एक में तुको क्या चाहिए और टुको और टुको आपको पाऊगे जस्या चाहिए अचाचा जी में आपसे जो कुछ भी का वो सब फूट रहा है जब एक मिट सुनना मुझे तुम से कुछ बात कर लिए हाल तुम एक बैचारी लड़की की जिंदिगी खराब कर दी तुमने उसमें मेरी कोई गलती नहीं थी तुमने कोई गलती नहीं की तो लड़की जो कह रही थी कि उसके पेट में तीन महीने का बच्चा है वो क्या है तुमने देखा ना उस लड़की ने जो भी कुछ कहा वो सब जूट था आप जिससे पसंद करते हैं और कोई आप से प्यार करता है अगर शादी उसे से करेंगे जिन्दगी ज्यादा खुशाल रहेगी ऐसा हमारे एक सुपरस्टार ने कहा था ऐसी बात नहीं है शादी करने के लिए अगर एक तैयार हो तो जिन्दगी सुख से गुजरेगी और यह किसी और नहीं मैंने का तुम तो बातें बड़ी अच्छी करते हो इस तुम्हारे बारे में निल सकते हैं क्या का मिलना है जहां तुम को वहां पर ठीक है बताते हूं कि आ गये मुझे आने में थोड़ी देर हो गई मैं तो बहुत पहले ही आ गए थी वैसे हमारा गाउं बहुत सुन्दर है ना मैं यह सोच रहा हूं अगर मैंने कुछ कहा तो तुम बुरा तो नहीं मनोगी अच्छा मैं बुरा मान जाओ ऐसा तो कुछ नहीं पहले हो ना तुम कि खैर कोई बात नहीं बोलो देखो मैं इस बात को जाधा टाइम तक दिल में नहीं रख सकता हूं मुझे तुमसे प्यार हो गया है क्या मुझसी प्यार करते हो क्या हुआ हलो हलो अरे ऐसा क्या कह दिया मैंने अकर तुम्हें मन्जूर है तो हां कह दो नहीं तो ना कर दो लेकिन इसमें हसने वाली कौन सी बात है वह बात यह है कि मैं पिछले चार साल से किसी और लड़के से प्यार करती हूं आप यह बात है सॉरी शैद मैंने ही गलती करती है ना चलतो तुही तो है मेरी जा तू सुन ले जीना भी मरना है बिंते ना कभी तू खो ना हमसे औरे मितवारे ना कभी तू हो ना हमसे दूर इकल महारे सास ठहर जाए दिल ना धड़क पाए तेरी कसम है रे ना बिंते न रे तू ही तो है मेरी जा तू सुन ले जीना भी मरना है बिंते ने जीना भी मरना है जीना भी मरना है बिंते ना दिल दिल राए कर दो कर दो की जन्तार तेरी करती बेकरार तेरे बिन मेरे यार हुआ टीनाब दुश्वार हाँ रब से कह दो मैं जूद नहीं आले तू जो नहीं तेरी करना या दुनिया दारे मेरी हो तुम रहो तुझ मेह गुम मुझको लगे तेरी दुन तु ही तो है मेरी जात तु सुन ले जीना भी मरना है बिन तेरे तेरे लिए जीता है दीबाना सरफिरा तेरे लिए लड़ बैठा खुदा की सारी दुनिया से लगेक दिन लब के सारी ऐसे न तरबातो मैं तुझ से वो के जुदा दीना कभी बातो ना जा रे मुझसे दूर दूर मुझसे ना जा रे तू ही तो है मेरी जा तू सुन ले बेजा है मेरी जा बिन ते मुझे माफ करतो तू मुझसे प्यार करती हो लेकिन मैं नहीं ये सब जानके तुमें बहुत तकलीफ पहुची होगी ना मुझसे गलती हो गई अगर हम किसी कुU सच्चा प्यार करते हैं लेकिन वो नहीं करता तो दिल पी क्या गुजरती है ये मुझे समझा गया है क्यों आप ऐसी बाते कर रहे हो जब मैं तुम्हारे बारे में सुचता हूँ तो मुझे बहुत तकलीफ होती है तुम्हारे दर्द और तकलीफ का आज मुझे पता चला है तुम इस दर्द को अकेली ही इतनी तुनों तक जेलती रही और वो भी सिर्फ मेरी वज़ा से मुझे माफ कर दो मैं इस तकलीफ को दो दिन नहीं जेल पाया इसमें ना तो मेरी गलती है और ना ही तुम्हारी जोडियां तो उपर वाला बनाता है न लेकिन कोई बात नहीं अगर तुमने मुझे माफ कर दिया तो मैं खुद को खुशनसीब समझूगा मैं मानता हूं कि मैंने गलत किया है लेकिन गलतियां भी तो इनसान से ही होती है हो सके तो मुझे माफ कर देना आगे का फैसला तुम्हारे हाग में मैं चलता हूं पर हो सके तो मुझे माफ कर देना जै क्या भाइसाब आप परिशान लग रहे हैं लीजिय खा लीजीए जो यह क्या भाइसाब कई दिनों से आपने ठीक से खाना नहीं काया तो है नहीं आप परिशान तो है मेरी यह गलती की वजह से कई साल तक हमारा परिवार बिखर गया था अब जाके सब ठीक हुआ है अब मैं चाहती हूँ कि यह परिवार हमेशा खुश करें बहन तुम जो कहना चाहती हूँ साब साब करो वो वो क्या कि इतना संकोच मत करो बोलो क्या मेरे बेटी को दामाद बनाएंगे तुमने तो मेरे मन की बात कह दी मैं भी तो यही सोच रहा था एक बार अपनी बेटी से पूछ लो बोलो बेटी तुम क्या चाहती हो मेटा तुझे मन्जूर तो है ना अज मैं सच मुझ बहुत खुश हूँ मैं अभी सब का मुझ मीठा कराती हूँ तुम ही थे लक्ष्मी अंदर लेकर जा बेटा पानी नहीं आ रहा है क्या हुआ भाई साप अभी आप उदास हैं मुझे तुम्हारी भी चिंता हो रही है चाह लोगों को इडली बना कर खिला दूंगी तो जिन्देगी का चाहेगी बच्पन से देखा है तुम्हें लेकिन इस गाउ में आके कितने तकलिफे उठाए हो तुम्हें एक काम करो वापस अपने गाउ चलो हम सब हैंना वहाँ नहीं भाई छिप जब से मैं शौदी करके आए हूँ इसे गाउं में रह रहे हूं इस धल से मेरे पती की यादी जूई हुई है मरी आखने सास तक यही रहों निए निकलता हूं चार दिन बाद मंदीर में बड़ी पूजा है चार दिन रुक कर पूजा देख कर जाएए ना अगर ऐसी बात है तो तुम्हारे कहने पर चार दिन यहां पूजा के लिए रुख जाता हूं ठीक है भाई साब खाना खाले के तो एक मैट एक ज़रूरी कौन हाँ ठीक है हाँ बोलिये बोलिये अरे यह क्या हो गया कुई गाड़ी नहीं दिख रही है मंदिर में अभिशेक शुल हो जाएगा अरे जल्दी आओ भाई हाँ और से देखो इस फोटो में जो लड़किये से जानते हो क्या हाँ हाँ मैं जानता हूं आश्वर्या नाम है इसका वो इडली वाली दीदी और जै के घर में रहती है अभी वो लो कार्थिक मंदिर में पूजा करने के लिए गहें मैं भी वहीं जा रहा हूं है जाला जाला है अलो एइए उस मद्वार पांडे को पूरे परिवार के साथ उठा है गारी मोल और तुरंड कार्थिक मंदिर चल जल्दी चल मेरे भाज्यू को जेसमे मारा है उसके पूरे परिवार के टुक्डे टुक्डे कर दूंगा मैं झाल झाल कि अब हारे बच्चों की शादी यहीं होनी चाहिए ठीक है भाई साब ले बिटा सुम्बल को चलना हां आराम सोता हां अधिया अधिया कि कि विए कि विए ले शाइ जा देत की मत ओसे है बराथ जद में ले लेकांब़ से एर ऊेर की अधिया झाल वाल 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 कोई देख लेगा है कहा ना देखने दो ना वैसे दी तो हमारी शादी होने वाली है हाँ बाबा मैं जानते हुप यार इनके पापा को कुछ गुंडे मार रहे है वहाँ पर क्या बात कर रहा है चाल देलिए रहाए है हुआ कर दो कर दो! है यज उवाम वरह nå पर अजस अच है टे जैपे गृ जी दो यजए मैसाब मैसाब एंक तैम ऑ खएिव Sudan quantum मै जिट थार आगा खख बहुआ बहुआ बहुँ ले हां बहुआो बहुआ है बहुआ बहुआ है? झाल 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 यहाँ झाल झाल झाल